टाइम गॉड बनते ही Vivian Dsena ने लिया अब तक का सबसे बड़ा फैसला। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, जैसा कि आप सब जानते ही हैं, Vivian Dsena Bigg Boss season 18 के अब नए टाइम गॉड बन चुके हैं और टाइम गॉड बनते ही Vivian Dsena ने अपना पहला बड़ा फैसला ले लिया है, जिस फैसले को सुनने के बाद सभी के सभी घर वाले हैरान रह गए हैं। फिर चाहे वो रजत हो, फिर चाहे वो चाहत हो, श्रुतिका हो या फिर हो यहाँ पर Arfeen Khan, हर किसी के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई है, क्योंकि Vivian Dsena ने जो फैसला लिया है उस फैसले को सभी के सभी घर वाले मानने से भी इनकार करते हुए आप सबको दिखाई देने वाले हैं। कौन सा है ये बड़ा फैसला, चलिए आपको बताते हैं। लेकिन चैनल पर पहली बार आए हैं, जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि बीते दिन घर के अंदर टाइम गॉड वाला टास्क हुआ, जिसमें Vivian Dsena को नया टाइम गॉड बना दिया गया। ऐसे में अब आपको बता दें कि सबसे पहला फैसला बिग बॉस ने Vivian Dsena से ये मांगा है कि बिग बॉस ने कहा है कि घर के अंदर जितने भी सदस्य हैं, इन सदस्यों में से दो ऐसे कंटेस्टेंट के नाम बताओ जो कि तुम्हारे मुताबिक सीधा-सीधा इसी वक्त जेल में जाने वाले हैं। ऐसे में आपको बता दें कि आखिरकार किन दो कंटेस्टेंट को बिग बॉस के घर के अंदर Vivian Dsena ने सीधा जेल में भेज दिया है। तो यहां पर विवियन ने सबसे पहला नाम लिया है Rajat Dalal का। जी हां दोस्तों, Rajat Dalal को Vivian Dsena ने सीधा-सीधा जेल भेजने का बड़ा फैसला ले लिया है। ईशा ने भी Rajat Dalal से कहा था, रजत ने जेल जाने से Vivian Dsena ने यह फैसला लेने से पहले Esha Singh से भी पूछा था, जहां पर ईशा ने कहा था कि weekend ka waar पर Rajat Dalal ने यह कहा था कि अगर मैं जेल में गया तो मैं किसी को भी राशन नहीं दूंगा। तो मैं देखना चाहती हूं कि ये जेल में जाकर क्या अपनी बात पर खड़ा रह सकता है या फिर नहीं। ऐसे में पहला नाम तो Rajat Dalal का सामने आ चुका है, लेकिन रजत सीधा-सीधा इनकार करते हुए नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं इस जेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं जेल को एक सज़ा की तरह मानता हूं। तो मैंने इस घर के अंदर कोई गलती नहीं की है, कोई गलत काम नहीं किया है, तो किस बात की मुझे सज़ा दी जाती है। यहाँ पर दूसरा नाम खबरों की माने तो Rajat Dalal ने ले लिया है, किसी और का नहीं बल्कि Chahat Pandey का, और चाहत को वो पूरी तरह से जेल भेज रहे हैं। जी हाँ, ये दो नाम ले लिए हैं Vivian Dsena ने, जहां पर आपको बता दें कि खबरें सच से ये आ रही हैं कि रजत भी जेल जाने से इनकार कर रहे हैं और Chahat Pandey का भी जेल के अंदर जाने का कोई भी मूड नहीं है। तो इस तरह की चीज़ें आपको आज के दिन बिग बॉस के घर के अंदर देखने को मिलने वाली हैं, जहां पर रजत और सामने Vivian Dsena दोनों के बीच तू-तू मैं-मैं भी होती हुई आप सबको नजर आने वाली है। कुल मिला के बात करें तो ये पहला फैसला है जो कि Vivian Dsena ने बिग बॉस के घर के अंदर टाइम गॉड बनने के बाद लिया है। ऐसे में क्या सही है, क्या इन दोनों को जेल में भेजना चाहिए या नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दें और बिग बॉस से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें।